वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने फाइनेंशियल ईयर 2023-24 का बजट पेश किया। इस बजट पर अब कांग्रेस सांसद राहुल गांधी का रिएक्शन सामने आया। उन्होंने इस बजट को मित्र काल का बजट करार दिया। राहुल गांधी ने ट्वीट किया कि मित्र काल बजट में नौकरियां पैदा करने के लिए कोई विजन नहीं, महंगाई से निपटने की कोई योजना नहीं, असमानता को दूर करने का कोई इरादा नहीं। राहुल ने आगे लिखा कि 1% सबसे अमीर लोग 40% संपत्ति के मालिक हैं, 50% सबसे गरीब 64% जीएसटी का भुगतान करते हैं, 42% युवा बेरोजगार हैं, फिर भी पीएम को परवाह नहीं है। ये बजट साबित करता है कि भारत के भविष्य के निर्माण के लिए सरकार के पास कोई रोड मैप नहीं है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने बजट को अमृतकाल बजट बताया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि मोदी सरकार का Budget 2023 अमृतकाल की मजबूत आधारशिला रखने वाला बजट है। कांग्रेस के अन्य नेताओं ने भी बजट की आलोचना करते हुए सरकार पर निशाना साधा। इस पर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने क्या कहा, सुनिए।
चुनाव को देखकर ही उन्होंने पेश किया है। तो ये तो इलेक्शन स्पीच है और वो इलेक्शन स्पीच पंद्रह दिन पहले से ही शुरू किए हैं और उनकी जो जो बातें बाहर उन्होंने कही है वैसे जुमले इस बजट में डालकर वो उन्होंने पुनरुच्चार किया उसका। और दूसरी चीज, बजट में सबसे ज्यादा प्राथमिकता होना चाहिए था जो आज इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, महंगाई बढ़ रही है, उसको कंट्रोल कैसा किया जाए वो उसमें नहीं है। और जो आज अनएम्प्लॉयड यूथ है उनके नौकरी के लिए एम्प्लॉयमेंट देने की बात उन्होंने नहीं कही। हालांकि पहले तो उन्होंने ही कहा था कि हमने हर साल दो करोड़ नौकरियां हमारे युवाओं को देंगे, तो उनके अठारह करोड़ नौकरियां कहाँ हैं, उसके लिए कौन सा बजट है। तीसरा, जो सरकारी वैकेंसीज हैं वो भरने के लिए भी उन्होंने इसमें कुछ नहीं कहा। और जो तीस लाख वैकेंसीज भरना है उसके लिए तो बजट का प्राविधान होना चाहिए, वो भी इसमें नहीं है। उसके अलावा गरीबों के लिए जो हमेशा पहले से आता था उनको जरा नरेगा के लिए जरा वो बहुत ही पॉपुलर स्कीम रहने की वजह से रूरल कि हमारे किसानों मजदूर किसान मजदूर को उसका लाभ होता है, आ, उसके लिए उन्होंने इसको बहुत अलग दृष्टि से देखा था।
NBT ऑनलाइन की रिपोर्ट।